Welcome back friends, ये हमारी video number two information technology term two के लिए। और वीडियो नंबर वन में हमने डिस्कस किया था एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स के अंदर एंटरप्रेन्योरियल स्किल्स को। तो अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है, उसके नोट्स आपके पास नहीं है, तो पूरी जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। और इस वीडियो के अंदर भी हम एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स के अंदर ग्रीन स्किल्स को डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें हमारा जो मेन टॉपिक है वो है Sustainable Development. तो स्टार्ट करते हैं। हमारा जो टॉपिक है वो सेम है, यानी कि एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स, और यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे ग्रीन स्किल्स को, जिसमें मेन हमारा टॉपिक है Sustainable Development. तो इसके जितने भी टॉपिक्स हैं इनको तो हम डिस्कस करेंगे और जो नोट्स हैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं, क्योंकि इस चैप्टर से भी आपके लॉन्ग क्वेश्चंस नहीं आते हैं, केवल आपके वन एंड टू मार्क्स के ही क्वेश्चंस आते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो डेफिनेशन आ सकती है Sustainable Development की, कि Sustainable Development क्या होता है। देखिए सिंपल सा है, Sustainable Development कहते हैं जब हम डेवलपमेंट को सस्टेन करते हैं, यानी कि जो हमारी प्रेजेंट जनरेशन की नीड है उनको भी फुलफिल हम करें और जो फ्यूचर जनरेशन है उनको भी कॉम्प्रोमाइज़ ना करना पड़े अपनी नीड्स को फुलफिल करने के लिए। तो सिंपल सी इसकी डेफिनेशन है, Sustainable Development is the development that meets the needs of present generation या सिंपली प्रेजेंट, यानी कि ऐसा डेवलपमेंट जो कि प्रेजेंट जनरेशन की नीड्स को यहाँ पे पूरी करता है, but does not compromise the ability of future generation to meet their own needs, यानी कि ये कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा फ्यूचर जनरेशन की नीड्स को पूरा करने में भी। तो सिंपल सी इसकी डेफिनेशन है। तो इसके जो मेन यहाँ पे प्रिंसिपल्स हैं, जो मेन सिद्धांत हैं, उनको भी हम देख लेते हैं। Main principles of Sustainable Development, जिसमें सबसे पहले आ जाता है respect and care for all forms of life, यानी कि जितनी भी फॉर्म्स ऑफ लाइफ है उनकी हम केयर करें, उनकी हम रिस्पेक्ट करें, ये भी एक मेन सिद्धांत या प्रिंसिपल यहाँ पे है Sustainable Development का। नेक्स्ट है improving the quality of human life. Human life की जो क्वालिटी है उसको हम इंक्रीज कर सकते हैं, और ये किस तरीके से किया जाएगा, गुड quality education हो, वहाँ पे फूड हो, अनएम्प्लॉयमेंट रेट वहाँ पे कम हो, ओवर पॉपुलेशन ना हो, तो ये कुछ Points यहाँ पे हैं। नेक्स्ट है minimising the depletion of natural resource, यानी कि natural resource का depletion है इसको हमने कम करना है, क्योंकि natural resource जो हैं, जो फॉसल फ्यूल्स हैं, वो एक टाइम के बाद ख़त्म होंगे, तो हमको रिन्यूएबल जो सोर्सेज हैं एनर्जी के उनको हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे सोलर एनर्जी है, विंड एनर्जी है, तो इनको हम यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये कुछ यहाँ पे पॉइंट हैं, मेनली वन या टू Points ही हमको एग्जाम में लिखने होते हैं। अब यहाँ पे ग्लोबल लेवल पे कुछ मेजर यहाँ पे कॉन्फ्रेंसेज, कुछ यहाँ पे मीटिंग्स हुई हैं, इनको भी हम डिस्कस करते हैं, क्योंकि काफ़ी बार वन मार्क्स के क्वेश्चन में यहाँ पे पूछा जाता है, इनकी जो डेट्स है इनको काफ़ी बार पूछ लिया जाता है। तो पहला है, in 1972 UN conference in Stockholm highlighted the concerns for preserving the environment. तो पहला जो कॉन्फ्रेंस हुई थी 1972 के अंदर, Stockholm में, जो कि I guess आपकी कैपिटल है स्वीडन की, यहाँ पे पहली जो कॉन्फ्रेंस हुई थी और इसी पे बात हुई थी इन्वायरमेंट के बारे में, preserving द environment, यानी कि इन्वायरमेंट को प्रिजर्व करने की जो सबसे पहली कॉन्फ्रेंस या मीटिंग हुई थी ग्लोबल लेवल पे वो 1972 पे हुई थी। तो काफ़ी बार ये भी पूछा जाता है कि फर्स्ट जो कॉन्फ्रेंस हुई थी वो कहाँ पे हुई थी, तो ये इसका आंसर आपने वहाँ पे लिखना है। नेक्स्ट है इन 1990, अब ये ग्लोबल जो है उन मीटिंग्स के बारे में जो मेजर मीटिंग्स थी या समिट थे उनके बारे में है। इसके अलावा नॉन जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है उनमें मीटिंग्स काफ़ी बार होती रहती हैं, तो ये जो मेन मीटिंग्स हैं उनके बारे में है। इन 1992 the Earth Summit, और Earth Summit से जाना जाता है 1992 में जो मीटिंग हुई थी Rio de Janeiro में, जो ब्राज़ील के अंदर है, वहाँ पे इसकी मीटिंग हुई थी और इसमें socioeconomic development के बारे में बात हुई थी और यहीं पे आपका जो टर्म है Sustainable Development उसको यहाँ पे लाया गया था, यानी कि जो पहला यहाँ पे मेजर फोकस किया था Sustainable Development में वो 1992 की जो मीटिंग है सोशियो इकोनॉमिक जो आपका डेवलपमेंट के बारे में वो 1992 के अंदर था। नेक्स्ट है इन 2015 जो लेटेस्ट यहाँ पे मीटिंग हुई है यूएन के अंदर Sustainable Development में, ये New York के अंदर हुई थी और यहाँ पे 2030 का जो एजेंडा है जिसमें यहाँ पे 17 गोल्स रखे गए थे। काफ़ी बार इसका फुल फॉर्म भी आता है Sustainable Development Goals, SDG का क्या फुल फॉर्म है इस तरीके से भी पूछा जाता है। तो Sustainable Development Goals जो थे, जो एजेंडा था 2030 के लिए, उसमें कुछ गोल्स हैं ग्लोबली हमारे, जिसमें सबसे पहले आ जाता है नो poverty, कोई poverty नहीं होनी चाहिए, यानी कि हर किसी को खाना यहाँ पे मिले, zero hunger जो है ये भी एक गोल था, good health हो गया, quality education है, gender equality हो गया, clean water है, इस तरीके के 17 जो मेजर एजेंडाज थे ग्लोबली इनको रखा गया था जो 2015 का समिट यहाँ पे हुआ था आपका Sustainable Development के लिए। तो ये तो हमारे कुछ बेसिक से यहाँ पे Points थे, बेसिक से टॉपिक्स थे, तो कुछ और हमारे टॉपिक्स हैं उनको भी हम डिस्कस करते हैं। तो कुछ और हमारे यहाँ पे टॉपिक्स हैं इनको भी हम डिस्कस करते हैं, जिसमें सबसे पहले हमारा जाता है इंपॉर्टेंस ऑफ Sustainable Development। अब देखिए Sustainable Development की ज़रूरत क्यों है ये तो हमने समझा, क्योंकि हमारी जो प्रेजेंट नीड्स हैं इनको भी हमने यहाँ पे फुलफिल करना है और जो हमारी फ्यूचर जनरेशन की नीड्स हैं वो भी कॉम्प्रोमाइज़ ना हो। तो यहाँ पे देखिए जो इसका मेन यहाँ पे इंपॉर्टेंस है, एक तो है इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए। इकोनॉमिक डेवलपमेंट यानी कि इकोनॉमिकली हर एक ह्यूमन बीइंग या पूरी की पूरी जो कम्युनिटी है, सोसाइटी है, वो भी अपग्रेड करे। तो सबसे जो बड़ा जो इंपॉर्टेंस है वो तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए ही है। It is defined as a sustained improvement in materialistic या material wellbeing of society, यानी कि हर इंसान के पास प्रॉपर यहाँ पे शेल्टर हो, प्रॉपर फूड हो, प्रॉपर ड्रिंकिंग वाटर यहाँ पे हो, तो ये सभी आ जाता है इकोनॉमिक डेवलपमेंट के अंदर। नेक्स्ट है social development. It is about awareness of the health of people from pollution and other harmful activities of business, यानी कि जो पॉल्यूशन है उस उसके लिए हमको यहाँ पे अवेयरनेस कैंपेन चलानी चाहिए, या बिजनेस एक्टिविटीज़ जो हैं, जो हार्मफुल बिजनेस एक्टिविटीज़ हैं, जैसे देखा होगा काफ़ी बार जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनसे काफ़ी पॉल्यूशन होता है, एयर में भी, वाटर में भी, तो इसके लिए हम अवेयरनेस यहाँ पे ला सकते हैं किसी भी बिजनेस में या सिंपली सोसाइटी के अंदर।
नेक्स्ट है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन, यानी कि एनवायरनमेंट को भी हमने प्रोटेक्ट करना है। It is the need to protect the environment with the help of three R, यानी कि हम रिड्यूस कर सकते हैं, रिसाइकल कर सकते हैं चीज़ों को और रीयूज भी कर सकते हैं। तो ये इसके सिंपल से इंपॉर्टेंट यहाँ पे पार्ट है या इंपॉर्टेंस है Sustainable Development का। इसके अलावा आप कुछ और पॉइंट्स भी यहाँ पे लिख सकते हैं। नेक्स्ट है problem related to sustainable development. क्या जब भी हम Sustainable Development की बात करते हैं तो कौन-कौन सी प्रॉप-, यहाँ पे प्रॉब्लम्स आती हैं, जिसमें सबसे पहले ओवर पॉपुलेशन एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, poverty है या hunger है, अनएम्प्लॉयमेंट है, क्लाइमेट चेंज है या अनस्टेबल गवर्नमेंट भी हो सकती है, वॉर क्राइसिस हो सकते हैं। तो सभी Sustainable Development के लिए मेन यहाँ पे प्रॉब्लम है। तो इसके लिए कुछ सॉल्यूशन भी हैं, solution related to sustainable development, जिसमें सबसे पहले आ जाता है इन्वेस्टिंग इन पीपल। पीपल या सोसाइटी या कम्युनिटी पे हम इन्वेस्ट कर सकते हैं, किसकी मदद से, थ्रू प्रॉपर न्यूट्रिशन उनको मिले या क्वालिटी हेल्थ केयर हो या एजुकेशन हो, जॉब्स वहाँ पे काफ़ी हों और स्किल्स, अलग-अलग जो स्किल्स हैं स्किल बेस्ड नॉलेज उनको दी जाए और अवेयरनेस कैंपेन हम यहाँ पे लॉन्च कर सकते हैं मेनली फार्मर्स के लिए, इंडस्ट्रीज़ के लिए। तो ये कुछ यहाँ पे पॉइंट्स हैं जो सॉल्यूशन हो सकते हैं Sustainable Development के लिए। तो आई होप ये बेसिक सा चैप्टर आपको समझ में आया होगा। शॉर्ट फॉर्म में इससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और जो पूरा चैप्टर है इसके जो नोट्स हैं वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी खत्म होती है, वीडियो नंबर टू। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, वीडियो नंबर थ्री।